नमस्कार प्यारे बच्चों, राम राम। कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। प्यारे बच्चों, आज अपन बात करेंगे राजस्थान पुलिस विभाग द्वारा कांस्टेबल पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। काफ़ी बच्चों को इंतज़ार था कि सर इसका नोटिफिकेशन कब आएगा, कब आएगा। आज आखिरकार आपका इंतज़ार ख़त्म हो चुका है और विभाग द्वारा आपकी जो पुलिस विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर ये विज्ञापन जारी कर दिया गया है। यहाँ पर मैं आपको कंप्लीट जानकारी बताऊंगा, कौन-कौन इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, क्या योग्यता रखी गई है, CET में आपके कितने परसेंटेज होनी चाहिए, वो जानकारी भी मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ प्यारे बच्चों। तो इस वीडियो को आपको अंत तक देखना है, बीच में स्किप नहीं करना है। प्यारे बच्चों, अगर आपने अभी तक Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा, जिससे आपको हर जानकारी सबसे पहले और समय पर मिल सके। आप भी अगर देख रहे हो तो साथ में आप नोट कर सकते हो, police dot Rajasthan dot G O V dot in है, राजस्थान पुलिस विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट है। इसके ऊपर आप देखिएगा, यहाँ पर आज ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है Rajasthan police constable रिक्रूटमेंट 2023 का, ये देखिएगा यहाँ पर है। और इसके बारे में मैं आपको यहाँ पर कंप्लीट जानकारी बताऊंगा। ये पीडीएफ आपके सामने खुल रही है और पीडीएफ में क्या-क्या जानकारी दी गई है, तमाम जानकारी मैं आपको इसके माध्यम से बताने वाला हूँ। इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ जिससे आपको सुविधा रहे देखने के अंदर, आराम से आपके समझ में आ जाए। यहाँ पर आप देख सकते हो प्यारे बच्चों, देखिएगा आज 3 तारीख है और 3 तारीख को ही ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। पुलिस कांस्टेबल भर्ती हेतु विज्ञप्ति वर्ष 2023 आज की डेट है। और इसमें देखिएगा आप यहाँ पर बात करें तो कुल जो रिक्त पद हैं वो देखिएगा 3578। कितने पद हैं प्यारे बच्चों? 3578 पदों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है। उसमें कौन-कौन से जिले के अभ्यर्थियों को कितने पद मिलने वाले हैं उनकी जानकारी भी अपन यहाँ पर आगे देखेंगे। जो टोटल पद हैं उनका आपको ध्यान में रखना है, कितने हैं, 3578 पद है रिक्त है। यहाँ पर विज्ञापन जारी कर दिया है। और इसमें देखिएगा रिक्त ब-, पदों के लिए जो समान पात्रता परीक्षा सीनियर सेकेंडरी लेवल की 2022 के अंदर हुई थी, उसमें आपके कितने परसेंटेज होने चाहिए तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। न्यूनतम प्राप्तांक वाले अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पत्र है जो कि आमंत्रित किए जाते हैं। अब न्यूनतम आ-, प्राप्तांक कितने होने चाहिए वो कैटेगरी के अनुसार यहाँ पर डिसाइड किया गया है। OBC, SC, ST, general अलग-अलग कैटेगरी के अनुसार यहाँ पर बताया गया है।
तो यहाँ पर देखिएगा कैटेगरी का नाम दिया, वर्ग देखिएगा, सामान्य, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग या आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग वाली कैटेगरी के अंदर आप आते हो तो आपके कितने अंक होने चाहिए? 120। जितने नंबर का आपका पेपर था उससे आपके इस 120 नंबर यानी कि न्यूनतम प्राप्तांक होने चाहिए। परसेंटेज की बात करें तो 40% वाले आवेदन कर सकते हैं इसके लिए। इस बात का आपको ध्यान में रखना है प्यारे बच्चों। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के कैंडिडेट हैं उनके कितने अंक होने चाहिए? न्यूनतम 108। परसेंटेज की बात करें तो 36% वाले इसके लिए क्या कर सकते हैं? आवेदन कर सकते हैं। ट्राइबल सब प्लान एरिया टीएसपी वाले हैं उनके कितने अंक होने चाहिए? 90 अंक। और परसेंटेज की बात करें तो 30% अगर आपके अंक हैं तो आप इसके लिए क्या कर सकते हो? आवेदन कर सकते हो। तो प्यारे बच्चों, अगर आप CET जो सीनियर सेकेंडरी की एग्जाम हुई थी उसमें आप बैठे थे, आपने पेपर का मिलान किया होगा, आपके कितने अंक बन रहे थे, न्यूनतम अंकों की यहाँ पर जानकारी दी हुई है कि कम से कम इतने अंक तो आपके होने चाहिए। 120 अंक अगर आपके हैं, आप जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर हो तो आप इसके लिए क्या कर सकते हो? आवेदन कर सकते हो प्यारे बच्चों। तो यहाँ पर जो बच्चों को कई दिनों से डाउट था कि सर CET के अंदर कितने अंक होने चाहिए, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, तो यहाँ पर पुलिस विभाग का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसमें बाकायदा क्लियर कर दिया गया है। प्यारे बच्चों, जो आवेदन रहेंगे वो देखिएगा 7 अगस्त से शुरू हो जाएंगे और 27 अगस्त तक ये ऑनलाइन आवेदन है जो कि रहेंगे, उसके बाद में आपको मौका नहीं मिलेगा। आवेदनों को सलाह दी जाती है कि ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि का इंतजार किए बिना ही समय सीमा में ही ऑनलाइन आवेदन करें। आवेदन पत्र भरने की जो अंतिम तिथि के पश्चात 28/8 से 30/8 तक आवेदन पत्र में संशोधन करने का मौका मिलेगा। आगे आप आवेदन नहीं भर सकते हो, आपको केवल 2-3 दिन का संशोधन करने का इसके अंदर क्या है मौका मिलेगा। तो इस बात का आपको ध्यान में रखना है, अंतिम तिथि का आपको इंतजार नहीं करना है। विज्ञापन आ गया है, जैसे ही 7 तारीख को पोर्टल खुले तो आपको अपना आवेदन भरना है और तैयारी के अंदर लग जाना है। आवेदन प्रक्रिया से संबंधित यहाँ पर जानकारी दी हुई है। जो विभाग की वेबसाइट है W W dot recruitment two dot Rajasthan dot G O V है, उसके ऊपर आपको जाना है और वहाँ से आप फिर अपनी जो ओ टी आर है यानी ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन है, अगर आपने नहीं किया है तो वो करना है और उसके बाद में आप अपना ऑनलाइन आवेदन पत्र है वो भर देना है। प्यारे बच्चों, यहाँ पर कुछ टोल टोल फ्री नंबर भी दिए हैं। अगर आपको भर्ती से संबंधित किसी प्रकार की कोई परेशानी है, आवेदन करने से संबंधित है, तो आप इन टोल फ्री नंबर है इनके ऊपर आप है कॉल कर सकते हो। पंजीकरण जो शुल्क है वो कितनी लगने वाली है उसकी जानकारी भी आप देख लीजिएगा। सामान्य वर्ग, क्रीमलेयर श्रेणी के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, राजस्थान से बाहर के जो कैंडिडेट हैं उनको छह सौ रुपये देने होंगे। उसके अलावा राजस्थान के नॉन क्रीमलेयर श्रेणी के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग या अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, टीएसपी शहरी एरिया के जो कैंडिडेट हैं उनको चार सौ रुपये पंजीकरण शुल्क के रूप में देने होंगे। आगे देखिएगा प्यारे बच्चों, शारीरिक दक्षता एवं मापतोल परीक्षा, यानी कि आपकी जो पहले शारीरिक दक्षता परीक्षा, मापतोल परीक्षा होगी तो उसमें क्या कंडीशन रहेगी वो उसका आपको ध्यान रखना जरूरी है। सम्मान पात्रता जो परीक्षा हुई थी सीनियर सेकेंडरी लेवल की, उनके जो आवेदक हैं उन्हें संबंधित जिला यूनिट की पदवार, वर्गवार महिला पुरुष की विज्ञापित रिक्तियों के अनुसार मेरिट क्रम में पंद्रह गुणा अभ्यर्थियों को ही शारीरिक दक्षता यानी कि दौड़ एवं मापतोल परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन जो प्रवेश पत्र है जारी किए जाएंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। ऊपर इसके अंदर ये बताया है कि आपके न्यूनतम इतने अंक है 120 या 40 प्रतिशत, छत्तीस प्रतिशत, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। आप आवेदन कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर बाकायदा कंडीशन दी है कि दौड़ के लिए पंद्रह गुणा कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। आपने मान लो जयपुर जिले से आवेदन किया है और जयपुर के अंदर दस ही विज्ञप्ति हैं, तो दस के पंद्रह गुणा कैंडिडेट हैं वो बुलाए जाएंगे, यानी कि एक सौ पचास कैंडिडेट ही है इसके लिए बुलाए जाएंगे। ये एग्जाम्पल के रूप में मैंने आपको बताया है कि जितने पद उतने उनके पंद्रह गुणा कैंडिडेट हैं उनको दौड़ के लिए बुलाया जाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान में रखना है प्यारे बच्चों। आगे अपन बात करें, देखिएगा शारीरिक दक्षता एवं मापतोल परीक्षा हेतु ई प्रवेश पत्र उपलब्ध होने की सूचना समाचार पत्र वेबसाइट पर अलग से क्या है सूचित कर दिया जाएगा। तो ये तो जब प्रवेश पत्र वगैरह जारी किए जाएंगे तो आपको बता दिया जाएगा। भर्ती हेतु जो रिक्त पद हैं उनके संबंध में एक जानकारी यहाँ पर दी है, इस बात का भी आपको ध्यान में रखना है। जिला यूनिट में संधारित जो रोस्टर पंजिका के अनुसार वर्गवार रिक्त पदों की गणना निम्नानुसार की गई है। इन पदों में जो उत्कृष्ट खिलाड़ी के कोटे के लिए आरक्षित पद हैं छप्पन पद भी सम्मिलित किए गए हैं। तो इन पदों का भी आपको ध्यान में रखना है प्यारे बच्चों। आरक्षण की अपन बात करें तो आरक्षण महिलाओं के लिए भी इसके अंदर तीस प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान दिया गया है। विधवाओं के लिए आठ प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान है।
दो प्रतिशत है जो तलाकशुदा विच्छिन्न जो महिलाएं हैं उनके लिए है। तो आरक्षण का प्रावधान हर भर्ती परीक्षा के अंदर होता है, उसमें आपको घबराने की कोई बात नहीं है। जो जितने भी पद हैं उनके अकॉर्डिंग इसके अंदर है। इसके अलावा भूतपूर्व सैनिक है उनके लिए भी आरक्षण का प्रावधान होता है प्यारे बच्चों, तो उस बात का आपको ध्यान में रखना है। चलिए आगे अपन देखते हैं आपके लायक जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो मैं आपको बताता हूं। देखिएगा, राजस्थान राज्य के जो बाहरी अभ्यर्थी हैं उनको लेकर क्या जानकारी यहाँ पर दी है वो देखिएगा। राजस्थान राज्य के अगर बाहर के कैंडिडेट हैं वो अगर इस भर्ती परीक्षा के अंदर सम्मिलित हो रहे हैं तो उनको ध्यान में रखना है। राज्य के, राजस्थान राज्य के अलावा अन्य राज्यों के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों को सामान्य वर्ग का अभ्यर्थी ही माना जाएगा। यानी कि आप राजस्थान के बाहर के कैंडिडेट हो, आप इस भर्ती परीक्षा के अंदर सम्मिलित हो रहे हो तो आपको केवल जनरल कैटेगरी का कैंडिडेट ही माना जाएगा। आप चाहे दूसरे स्टेट में एससी कैटेगरी में आते हो, ओबीसी में आते हो, एसटी में आते हो, किसी भी कैटेगरी में आते हो, लेकिन यहाँ पर इस भर्ती परीक्षा के अंदर आपको जनरल कैटेगरी के अंदर ही शामिल किया जाएगा। वेतन और पेंशन की बात करें, आपका सिलेक्शन हो जाता है तो इसके अंदर कितना वेतन आपको मिलेगा या पेंशन की सुविधा रहेगी या नहीं रहेगी, उसकी जानकारी भी यहाँ पर दी हुई है। नियुक्ति के उपरांत दो वर्ष की कालावधि आपकी रहेगी, यानी कि परीक्षाधीन जो परीक्षार्थी है उनको चौदह हजार छह सौ रुपये, यानी कि दो साल तक आपको फिक्स वेतन मिलने वाला है, चौदह हजार छह सौ रुपये मिलेंगे। उसके बाद में जो सातवां वेतन है, आयोग की सिफारिश के अनुसार कांस्टेबल पद की नियमित वेतन श्रृंखला है एल फाइव है, वेतन एवं नियमानुसार अन्य भत्ते आपको मिलेंगे। यानी कि पहले दो साल है आपको फिक्स वेतन मिलने वाला है। उसके बाद में जो सातवां वेतन जो गवर्नमेंट का लगा हुआ है कांस्टेबल पद के लिए, उसका लाभ या अन्य जो भत्ते हैं उनका लाभ भी आपको इसके अंदर है मिलने वाला है। प्यारे बच्चों, आगे अपन देखते हैं भर्ती हेतु जो पात्रता, योग्यता और छूट की जानकारी है, यानी कि न्यूनतम आपके पास क्या पात्रता होनी चाहिए उसकी जानकारी मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। देखिएगा, शैक्षणिक योग्यता की अपन बात करते हैं। भारत का नागरिक हो, देवनागरी लिपि है तो आपको पता है। <coughs> शैक्षणिक योग्यता पद की अपन बात करें, आप जिला पुलिस या इंटेलिजेंस के लिए अगर आप आवेदन कर रहे हो तो आपके पास न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए। मान्यता प्राप्त स्कूल शिक्षा बोर्ड से सीनियर सेकेंडरी या बारहवीं कक्षा या समकक्ष, यानी कि उसके लेवल का आपके पास अगर कोई प्रमाण पत्र है तो आप इस पद के लिए क्या कर सकते हो, आवेदन कर सकते हो। दूसरा जो पद है वो देखिएगा दूरसंचार। दूरसंचार के लिए अगर आप आवेदन कर रहे हो तो उसमें देखिएगा मान्यता प्राप्त स्कूल शिक्षा बोर्ड से भौतिक विज्ञान और गणित कंप्यूटर के साथ विज्ञान विषय में सीनियर सेकेंडरी बारहवीं या उसके समकक्ष आपके पास शैक्षणिक योग्यता है तो आप इसके लिए क्या कर सकते हो, आवेदन कर सकते हो प्यारे बच्चों। आगे इसमें दिया है वो देखिएगा, कांस्टेबल ड्राइवर पद की पात्रता हेतु आवेदक के पास विज्ञप्ति जारी होने की दिनांक से एक वर्ष पूर्व का बना हुआ स्थायी वैध ड्राइविंग लाइसेंस होना आवश्यक है। आप अगर कांस्टेबल पद के लिए, कांस्टेबल ड्राइवर पद के लिए आवेदन कर रहे हो तो मान लो आज तीन तारीख को विज्ञप्ति जारी हुई है तो इससे 12 महीने पहले का यानी कि पुराना ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना ज़रूरी है। स्थायी ड्राइविंग लाइसेंस है वो इसके अंदर शैक्षणिक योग्यता जो भी है वो इसमें निर्धारित की गई है। आयु सीमा की अपन बात करते हैं, आयु सीमा कितनी रखी गई है और कैसे कैसे इसमें छूट मिलने वाली है वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। प्यारे बच्चों, आयु की गणना होगी आपकी 1 जनवरी 2024 को आधार मानकर, यानी कि आयु की गणना होगी 1 जनवरी 2024 को आधार मानकर आयु की गणना की जाएगी। और यहाँ पर दिया हुआ है देखिएगा, कांस्टेबल इंटेलिजेंसी पुलिस दूरसंचार बैंड घुड़सवार श्वान दल आवेदकों के लिए जो आ, है उसमें देखिएगा ये S C S T B C M B C category के कैंडिडेट हैं, उनमें महिला पुरुष की देखिएगा ये है, यानी कि एक एक दो हज़ार छः से पहले का आपका जन्म नहीं होना चाहिए। और पुरुष की बात करें तो दो एक दो हज़ार दो या दो एक उन्नीस सौ पचानवे के बाद का आपका जन्म नहीं होना चाहिए। तो इस बात का आपको ध्यान में रखना है कि इससे पहले का और इसके बाद का जन्म नहीं होना चाहिए। महिला कैंडिडेट की बात करें तो दो एक उन्नीस सौ पचानवे या दो एक उन्नीस सौ नब्बे इनके बीच में इनका जन्म होना चाहिए, उनके बाद में नहीं होना चाहिए। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हो एक एक करके। आगे अपन बात करते हैं प्यारे बच्चों, जो महत्वपूर्ण जानकारी है आपके लिए वो मैं आपको बताऊंगा। भर्ती हेतु चयन प्रक्रिया, भर्ती हेतु चयन प्रक्रिया यानी कि कितने चरणों में आपका चयन होगा, कितने चरण आपको पार करने होंगे। एक तो होगा आपका शारीरिक दक्षता मापतोल परीक्षा, वो मैंने आपको बताया था, उसमें क्वालिफाई करना पड़ेगा आपको। और उसके बाद में कंप्यूटर आधारित आपका एक टेस्ट होगा डेढ़ सौ नंबर का, डेढ़ सौ नंबर का। इसमें जो कांस्टेबल बैंड है उनमें क्या है, लागू नहीं है।
दक्षता परीक्षा होगी, लागू नहीं है, यहाँ पर तीस अंक का होगा, इसमें तीस अंक का होगा। इसके अलावा विशेष योग्यता की अपन बात करें, जैसे एनसीसी, होमगार्ड, पुलिस से संबंधित विषयों में डिप्लोमा उपाधि आपके पास प्रमाण पत्र है तो उसके अंक कितने निर्धारित किए गए हैं? बीस अंक हैं, यहाँ पर लागू नहीं है, इसमें लागू नहीं है। टोटल कितने अंक का पेपर होगा आपका? 170 का हो गया। यहाँ पर इनमें देखिएगा कांस्टेबल चालक घुड़सवार है, यहाँ पर 180 का है और कांस्टेबल बैंड वाले हैं उनके लिए 30 अंक का पेपर है। तो ये अंकों का योग यहाँ पर दिया हुआ है। इतने चरण, ये तीन चरण आपको इसके अंदर है पार करने होंगे प्यारे बच्चों। जो शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी उसमें देखिएगा पंद्रह गुणा कैंडिडेट आपको दौड़ के लिए इसके अंदर बुलाया जाएगा और योग्य शारीरिक दक्षता परीक्षा में भाग लेने वाले शारीरिक रूप से योग्य होने का प्रमाण पत्र है संबंधित केंद्र पर आवश्यक रूप से प्रस्तुत करेंगे। इस बात का भी आपको ध्यान में रखना है। आप दौड़ लगाने के जा रहे हो तो आप फिजिकल फिट हो या नहीं हो उसका एक प्रमाण पत्र आपको जमा करवाना होगा। अब दौड़ की अपन बात करते हैं, देखिएगा शारीरिक दक्षता होगी उसमें आपकी कितनी दौड़ होगी ये देखिएगा। समस्त जो अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए पाँच किलोमीटर की दौड़ है जो दिए गए समय के अनुसार आपको पार करनी होगी। और ये पाँच किलोमीटर की दौड़ कौन-कौन से पदों के लिए होगी? कांस्टेबल, सामान्य इंटेलिजेंस, चालक, बैंड, घुड़सवार, श्वान दल और पुलिस दूरसंचार, ये जो पद हैं इनके लिए होगी। जो पुरुष कैंडिडेट है उनको 25 मिनट का समय मिलेगा, महिला कैंडिडेट उनको 35 मिनट का समय मिलेगा, भूतपूर्व सैनिक है उनको 30 मिनट का समय मिलेगा और ट्राइबल एरिया के जो कैंडिडेट हैं एस सी एस टी वाले उनको 30 मिनट का समय मिलेगा। 5 किलोमीटर की रेस है आपको पार करनी है प्यारे बच्चों। तो इस टाइम का आपको ध्यान में रखना है और उसी की अकॉर्डिंग आपको परीक्षा की है, फिजिकल टेस्ट की है तैयारी करनी है। अपील अगर आप करते हो, आप असंतुष्ट हो, सफल हो जाते हो तो आपको पाँच सौ रुपये जमा करवा कर उसी दिन ये जमा करवाने होंगे और आप शारीरिक दक्षता परीक्षा में शामिल हो सकते हो। अब जो महत्वपूर्ण है, मान लो आपने फिजिकल पास कर लिया, नंबर दो स्टेप क्या आती है, लिखित परीक्षा, टेस्ट भी आपको पास करना होगा। लिखित परीक्षा में अपन बात करें तो प्यारे बच्चों क्या क्या आएगा, क्या पैटर्न है वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। देखिएगा कंप्यूटर आधारित टेस्ट होगा, इस बात का भी आपको ध्यान में रखना है कि पेपर वाला टेस्ट नहीं होगा, कंप्यूटर के ऊपर आपको टेस्ट देना होगा, तो इसकी भी आपको प्रैक्टिस करनी है प्यारे बच्चों।
कितने अंक का पेपर होगा? डेढ़ सौ अंक का होगा। प्रश्न पत्र के अंदर ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न आएंगे और टोटल प्रश्न कितने होंगे? डेढ़ सौ प्रश्न होंगे। समय कितना रहेगा? दो घंटे का। दो घंटों के अंदर आपको 150 प्रश्न है उनका जवाब देना है प्यारे बच्चों, और 150 नंबर का ये आपका ये पेपर होगा। भाग ए के अंदर अपन बात करें तो विवेचना एवं तार्किक योग्यता तथा कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान है उससे संबंधित जानकारी पूछी जाएगी। कितने प्रश्न आएंगे? 60 प्रश्न आएंगे। कितने अंक के? 60 ही अंक के होंगे। भाग ब में बात करें सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान एवं समसामयिकी विषयों पर तथा महिलाओं एवं बच्चों के अधिकारों व उनके लिए राजस्थान सरकार द्वारा प्रचलित जो सरकारी योजनाएं संस्थाओं के संबंध में जानकारी है वो पूछी जाएगी। कितने क्वेश्चन आएंगे? 45। कितने अंक के होंगे? 45 अंक के होंगे। भाग स की अपन बात करें राजस्थान के इतिहास, संस्कृति, कला, भूगोल, राजनीति, आर्थिक स्थिति इत्यादि से संबंधित 45 प्रश्न 45 अंक के होंगे। टोटल 150 प्रश्न आएंगे, 150 नंबर का आपका पेपर होगा प्यारे बच्चों। तो ये एग्जाम पैटर्न आपका इसके अंदर रहने वाला है। आगे देखिएगा जो दक्षता परीक्षा आपकी होगी, कांस्टेबल चालक, बैंड, घुड़सवार, श्वान दल है, उनके लिए आपकी ये दक्षता परीक्षा होगी। विज्ञप्ति जारी होने के एक वर्ष का पूर्व का बना हुआ लाइसेंस आपके पास ये होना चाहिए, तो इस बात का भी आपको ध्यान में रखना है। विशेष योग्यता हेतु जो अंक निर्धारित किए गए हैं वो देखिएगा आप, जो 20 अंक निर्धारित किए गए हैं वो किस हिसाब से आपको इसके अंदर मिलने वाले हैं। अगर एनसीसी का आपके पास सी प्रमाण पत्र है तो आपको 10 अंक मिलेंगे, बी प्रमाण पत्र वालों को 8 और सी ए वालों को आपको 6 मिलेंगे। होमगार्ड की बात करें, 3 साल की सेवा दी है तो 10, 2 साल की सेवा दी है तो 8 और 1 साल की सेवा दी है तो आपको 6 अंक इसके अंदर मिलने वाले हैं। पुलिस से संबंधित विषयों में डिप्लोमा डिग्री अगर आपने किया है तो उसमें देखिएगा M A, M S C, criminology, cyber सुरक्षा, इससे संबंधित विषय में आपने कोई प्रमाण पत्र लिया है तो आपको 10 अंक मिलेंगे। सिक्योरिटी मैनेजमेंट, सोशल साइंस से संबंधित आपके पास कोई प्रमाण पत्र है तो 8 अंक मिलेंगे। उपरोक्त विषयों में डिप्लोमा प्राप्त किया तो आपको 6 अंक इसके अंदर है मिलने वाले हैं। प्यारे बच्चों, ये जो विशेष अंक दिए जाएंगे उनकी जानकारी मैंने आपको यहाँ पर दे दी है। जो आपके डॉक्यूमेंट चेक होंगे उनमें देखिएगा, कंप्यूटर आधारित परीक्षा में सफल होने वाले अभ्यर्थियों एवं कांस्टेबल बैंड पद के आवेदकों के लिए दस्तावेज सत्यापन हेतु बोर्ड द्वारा प्रत्यक्ष जो तिथि निर्धारित करके अलग से उनको सूचित कर दिया जाएगा। तो ये बाद की बात है। तो ये जो महत्वपूर्ण जानकारी थी वो मैंने आपको यहाँ पर बताने की कोशिश की है। प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आपको जानकारी समझ में आई होगी। और यहाँ पर देखिएगा डिस्ट्रिक्ट वाइज, कैटेगरी वाइज पदों का विवरण दिया हुआ है। तो ये पीडीएफ मैं लगा दूंगा नीचे, जो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ का लिंक दे दूंगा, तो इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा प्यारे बच्चों। और आप जिस पद के लिए, जिस ज़िले से और जिस कैटेगरी से आवेदन कर रहे हो उसकी जानकारी जो अलग से टेबल बनाई हुई है नीचे, इसमें देखिएगा पीडीएफ के अंदर है, डिस्ट्रिक्ट वाइज है, उसकी जानकारी आप वहां से चेक कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको एज लिमिट को लेकर, CET प्रमाण पत्र को लेकर, आयु सीमा जो शैक्षणिक योग्यता है या चयन प्रक्रिया है, एग्जाम पैटर्न वगैरह है, उनसे संबंधित किसी भी प्रकार की अगर आपको कोई जानकारी लेनी है तो प्यारे बच्चों कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपको कंप्लीट जानकारी बताई जाएगी। प्यारे बच्चों, आप इस कम समय के अंदर आप अगर हैंड रिटन नोट्स पढ़कर अपनी मंजिल को प्राप्त करना चाहते हो तो हमारी टीम आपकी सुविधा के लिए बेहतरीन और शानदार भाषा के अंदर तीन पार्ट्स के अंदर हैंड रिटन नोट्स लेकर आई है। नोट्स से संबंधित अगर आपको कोई जानकारी लेनी है तो हमारी वेबसाइट है W W dot infusion notes dot com. ये जो मेरे टी शर्ट के ऊपर नाम लिखा हुआ है Infusion Notes डॉट कॉम आपको लगाना है, वहाँ पर आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। कांस्टेबल का आपको वहाँ पर कोर्स देखना है। सैंपल नोट्स आपको बिल्कुल फ्री में पढ़ने को मिलेंगे। प्यारे बच्चों, पहले आप सैंपल नोट्स पढ़िएगा, उसके बाद में वहाँ पर नंबर दिए हुए हैं, मोबाइल नंबर, उनके ऊपर आप कॉल कर सकते हो। हमारी टीम आपसे संपर्क कर लेगी। आपको भर्ती परीक्षा को लेकर या ए, नोट्स को लेकर किसी प्रकार का कोई प्रश्न पूछना हो, कोई भी डाउट हो तो बेझिझक हमारी टीम से आप सवाल कर सकते हो, आपको संतुष्टपूर्ण जवाब दिया जाएगा। प्यारे बच्चों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो इसको शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा। डेली करंट अफेयर की अगर आपको जानकारी लेनी है तो Infusion Notes के इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल को आप फॉलो कीजिएगा, जहां से आपको डेली करंट अफेयर की जानकारी भी मिलती रहेगी। प्यारे बच्चों, चलिए मिलते हैं अपन नेक्स्ट सेशन में। धन्यवाद, राम राम।